तो आज आपको बयालीस इंची प्लस प्लस का वीडियो दिखाने जा रहे हैं कि इसमें ऐसा क्या है कि ये जो पिछले साल जो मशीन आई थी उससे अलग बनाती है। तो इसमें जो चेंजिंग हुए हैं वो आपको सबसे पहले बताने जा रहे हैं कि ये जो आप डोली देख पा रहे हो ये ज़मीन से बहुत कम हाइट पे, देखो ये मान के चलिए कि मात्र ये ढाई से तीन फुट ऊपर है ज़मीन से। पहले की जो मशीनें थी उसके अगर अपन कंपैरिजन करें तो ये जस्ट इसके पास में मशीन खड़ी है, इसकी आप हाइट देख सकते हो, इसी मशीन की आप हाइट देख सकते हो। इसके अलावा इस मशीन में कंपनी ने जो सबसे बढ़िया चेंजिंग किया है वो है इसका गैप। ड्रम से लेके इस डोली तक की जो दूरी है वो कंपनी ने बढ़ाई है। कहने का मतलब रोलर पहले इस डोली के अलावा ऊपर दो रोलर और आते थे, एक तो ये वाला, एक इसके ऊपर वाला, लेकिन इस मॉडल में तीन रोलर हैं, एक तो ये है, एक ये है और एक ये है। कहने का मतलब है कंपनी ने इस रोलर को बढ़ा दिया है, एक रोलर को, जिससे इसमें चार रोलर हो गए हैं। तो इसका डिस्टेंस बढ़ा है मशीन का, और ये जो डोली है ये बहुत ज़मीन से कम हाइट पे आ गई है। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि इस मशीन में और क्या चेंजिंग है, तो दूसरी चेंजिंग है इस मशीन के अंदर व्हील। ये जो आप व्हील की लंबाई देख पा रहे हो, ये लंबाई इस व्हील की है अड़तीस इंची। इसमें दो इंची व्हील बढ़ाया है कंपनी ने, व्हील की लंबाई को कंपनी ने बढ़ा दिया है। और दो चेंजिंग हमने आपको बता दिए हैं, एक चेंजिंग डोली का, ये गैप बहुत बढ़ गया है, दिख रहा होगा आपको कवर के माध्यम से मालूम पड़ रहा होगा कि हाँ ये कवर बड़ा हो गया है। इसमें बेल्ट भी बढ़ गई है, एक सौ तेरह नंबर की बेल्ट लग रही है। इसके अलावा एक चेंजिंग, दूसरी चेंजिंग हो गई है अपने व्हील की, जो कि अड़तीस इंची का व्हील लगा दिया कंपनी ने। तीसरी बात करें अपन तो इस मशीन के अंदर सबसे मेन चीज़ जो है वो है इसका चालने की सेटिंग। ये देखो, ये चालने की जो सेटिंग है बहुत ही शानदार फिटिंग। पहले आपने देखो कि चालना केवल यहाँ पे एक ही बेल्ट थी, एक ही पुरली थी, वहाँ से ये लगा हुआ था, लेकिन अभी कंपनी ने इसको बिल्कुल नब्बे डिग्री कर दिया है। कहने का मतलब चालने की जो चाल बढ़ाने का जो सिस्टम कंपनी ने किया है बहुत ही शानदार किया है, जिससे चालना एक रफ्तार से चलेगा, दाना जंपिंग नहीं करेगा और सरसों उड़ाने की समस्या इस मॉडल के अंदर एक परसेंट भी नहीं आने वाली है, क्योंकि ये प्लस प्लस मॉडल कंपनी ने जो निकाला है बहुत ही शानदार तरीके से कंपनी ने इसको तैयार किया है। बात करें अपन कि ये जो आप सेटिंग देख रहे हो, ये बेल्टों के माध्यम से भी आप इस चालने की चाल बढ़ा सकते हो। इस समय इस चालने की चाल कम है बेल्टों के माध्यम से, आप चाहो तो इसको इस कट के माध्यम से भी इस डेबरी को खोल के आप इस चालने की चाल बढ़ा सकते हो। तो ये सेटिंग कंपनी ने करके दी है ताकि किसान भाइयों को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आए और चालने की चाल बढ़ाने जैसी समस्या भी किसान भाइयों को नहीं आए। तो और किसान भाई बेल्ट के माध्यम से भी इस चालने की चाल बढ़ा सकता है। तो हमने बात की है इस मशीन के अंदर चेंजेस की, तो दो चेंजेस हमने आपको बताए, तीसरा चेंज बताया हमने चालने की चाल का।
चौथा बताते हैं आपको, ये जो फिटिंग आप बेल्टों की देख पा रहे हो, इसका पहले वाले मॉडल में तीन तीन बेल्ट आती थी। इस वाले मॉडल में कंपनी ने क्या किया है कि ये जो बड़ी वाली आप पुली देख पा रहे हो, इसने कंपनी को बढ़ा के चौदह इंची कर दिया है। तो ये बड़ी वाली जो पुली है ये चौदह इंची की कंपनी ने कर दी है। पहले की जो पुलियाँ आती थी वो आठ दस बारह के ग्रुप में आती थी, तो लास्ट पुली थी बारह इंची, तो कंपनी ने इसको बढ़ाते हुए चौदह इंची कर दिया है। इसका ये फ़ायदा मिलेगा कि अगर मान लीजिए किसान भाई के पास ट्रैक्टर पचास एच पी से ऊपर है और ट्रैक्टर नहीं दब रहा है, तो ये जो बड़ी पुली आप देख रहे हो चौदह इंची की, ये इतना खिंचाई करेगी जिससे माल बहुत ज़्यादा स्पीड से मशीन निकालेगी और एवरेज के मामले में इस मशीन का मुकाबला कोई सी मशीन मशीन नहीं कर पाएगी, क्योंकि किसी भी मशीन के अंदर इतनी बड़ी पुली लगी हुई नहीं आती है, लास्ट बारह इंची आती है। बात करें कि और क्या चेंजिंग है इस मशीन के अंदर, तो हम आपको बता दें कि अभी कंपनी ने एक लेटेस्ट फीचर निकाला है हवा कंट्रोलिंग का। पहले जो ऊपर पर्दे आते थे वो कंपनी ने ख़त्म कर दिए हैं, जो पहले एक हैंडल दे रखे थे कंपनी ने ऊपर पर्दे, उसको हटा के कंपनी ने एक शॉर्ट में एक सिस्टम दिया है जिससे आप हवा की कंट्रोलिंग ऊपर ऊपर के बजाय डायरेक्ट आप नीचे कर सकते हो। देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हो एक पर्दा अंदर लगा हुआ है, तो इस पर्दे के माध्यम से इसको टेपर करके इसकी हवा कम ज़्यादा आप यहीं से कर सकते हो, आपको ऊपर से करने की कोई ज़रूरत नहीं है इस पत्ते के माध्यम से। तो कंपनी ने एक शानदार काम करते हुए एक ही पत्ते के माध्यम से हवा की कंट्रोलिंग को कंट्रोल करने के लिए एक सिस्टम दिया है जो बिल्कुल नज़दीक है, पास में है। बात करें कि इस मशीन के अंदर और क्या चेंजिंग है, तो हम आपको बता दें कि इस पंखे का जो पंखे की जो लंबाई है आप देखो इस मशीन के अंदर बहुत बड़ी कर दी है। और सबसे मेन चीज़ इस मशीन के अंदर जो है वो है इसके चालने की लंबाई। इसका जो चालना है कंपनी ने पहले वाले मॉडल से बहुत बड़ा कर दिया है। और इसकी मेन चीज़ जो है वो है पंखे से चालने की दूरी। आप देखो इस मशीन का पंखा कितना ऊपर है अभी, और जो चालने का जिसका जो गैप है वो कंपनी ने बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, डिस्टेंस बढ़ा दिया है। ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो चालने से पंखे का, लगभग लगभग छः इंची का गैप कंपनी ने पुराने मॉडल से इस मॉडल को बढ़ाया है। और बात करें कि और क्या चेंजिंग इस कंपनी ने प्लस प्लस मॉडल के अंदर किया है, तो हम आपको बता दें सबसे बड़ा चेंजिंग जो आगे आप क्रॉस लगाते हो वहाँ पे दो दो बेल्टों की ग्रुप तीन ग्रुप में आती थी। कंपनी ने यहाँ पे सिंगल बेल्ट के अंदर चार ग्रुप दिए हैं, जिससे किसान भाई चाहे उसके पास कोई सा भी ट्रैक्टर हो उसमें अपने आरपीएम मैच करके पंखे की कंट्रोलिंग कर सकता है। बाहर वाली पुली कंपनी ने इस बार बढ़ाई है दो इंची, पहले की जो पुलियाँ थी उससे भी दो इंची प्लस करके कंपनी ने मॉडल निकाला है। इसमें चार ग्रुप कर दिए हैं कंपनी ने।
इसके अलावा अगर अपन बात करें कि ये जो अंदर जो कचरा आता है, ये वाला कचरा, इसका अलग सिस्टम निकाला कंपनी ने। ये पहले एक बैंड दे रखा था, उसको ख़त्म करके डायरेक्ट इसको पाइप के अंदर कंपनी ने कर दिया, जिससे ये पाइप के माध्यम से वापस ये माल डोले के अंदर चला जाएगा। इसके अलावा जो ऊपर वाला चालना है, ऊपर वाला चालने में भी कंपनी ने प्रेशर प्लेट आप देख रहे हो, ये अलग अलग सिस्टम से बनाया है, ताकि किसान भाई इस प्रेशर प्लेट के माध्यम से हवा बढ़ा सकता है, हवा कम कर सकता है। किसान भाइयों, ये प्रेशर प्लेट बहुत ही इस मशीन के अंदर फ़ायदेमंद साबित होने वाली किसान भाइयों के लिए। इसका उपयोग करना किसान भाइयों को अभी तक समझ में नहीं आता है कि इसको कैसे उपयोग करें। तो हम आपको बता दें, अगर आप इसका गैप कम रखोगे तो ये हवा मशीन हवा ज़्यादा बनाएगी, अगर आप इसमें गैप बढ़ाओगे तो ये मशीन हवा कम बनाएगी। तो किसान भाइयों, आपको ये देखना है कि अगर चालने पे माल इकट्ठा हो रहा है तो आपको प्रेशर प्लेट को नीचे करना है और हवा का प्रेशर बढ़ाना है। इस मशीन के अंदर प्रेशर प्लेट का बहुत बड़ा योगदान है और आपको इसकी सेटिंग भी हम एक वीडियो लेके आएंगे जिसमें प्रेशर प्लेट की पूरी जानकारी आपको देने जाएंगे। अगर अपन बात करें कि इसके चालने का आगे का जो गैप है वो बहुत ही शानदार है।
चालना डबल दियो।
कहने का मतलब डिस्टेंस देखिए आप, चालने से और चालने के बोल्ट के अंदर इतना गैप दे रखा है जिससे चालना आसानी के साथ हिले और वाइब्रेशन नहीं हो। कहने का मतलब अगर चालना वाइब्रेट करेगा तो दाना जंपिंग करता है, तो वो समस्या भी कंपनी ने इसमें ख़त्म कर दी है। एक परसेंट भी इसके अंदर कोई समस्या नहीं आने वाली है। चुस्की की बात करें तो कंपनी ने चुस्की का सिस्टम बिल्कुल अलग बनाया है, बिल्कुल हटके, जो माल को ग्रेडिंग के लिए बहुत ही अलग बनाता है और शानदार तरीके से माल की ग्रेडिंग करता है। अब आपको हम बताते हैं कि जो डिस्टेंस बढ़ा है वो कैसे बढ़ा है। ये पंखा आप देख रहे हो, इस पंखे से जो मेन चालना है उसका गैप कंपनी ने बढ़ा दिया है ताकि दाना कम से कम मात्रा में ये पंखे उठाएं और दाने उठाने की समस्या इस मशीन के अंदर नहीं आए। बात करें खिड़की की, तो इसमें कंपनी ने दो खिड़कियां दे रखी है, एक खिड़की ये है, एक खिड़की ये है। तो इसमें किसान भाई आसानी के साथ सब कुछ देख सकता है कि कोई माल फंस रहा हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही हो। और एक पीछे खिड़की दे रखी है, इससे भी किसान भाई ये भी देखने के काम में आती है कि अगर ये सापड़ जो लगी हुई है माल को आगे बिखेरने के काम में आती है। किसान भाई आप देख सकते हो कि इसके चालने की चौड़ाई और लंबाई दोनों बढ़ी हुई है, जो कि इस मॉडल को खास बनाती है। अगर अपन बात करें कि और किसान भाइयों को इस मशीन के अंदर क्या अलग देखने को मिला है, तो हमने आपको जैसा कि बताया है कि एक तो चालने से पंखे का जो गैप है वो कंपनी ने बढ़ाया है, इसके अलावा इसका पाइप की लंबाई भी बढ़ चुकी है, आप देख सकते हो। और व्हील इसमें दो इंची कंपनी ने बढ़ा दिए हैं, अड़तीस इंची का व्हील कंपनी ने कर दिया है, बहुत ही हैवी ड्यूटी के अंदर। इस व्हील, इससे व्हील का भी वजन बढ़ गया है, मशीन का वजन बढ़ गया है। और मेन बात मशीन के अंदर होती है जाल की फिटिंग कि अगर आप कोई सी फसल निकाल रहे हो और अगर आपको कोई अगर दिक्कत आ रही है फोड़ने की, तो किसान भाइयों इसी वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं कि सबसे पहले आपको ये बोल्ट लूज़ करना है और इसके बाद में लूज करने के बाद में ये जो आप दो बोल्ट देख रहे हो, इन दो बोल्टों के माध्यम से आप जाल को नीचा और ऊपर कर सकते हो।
चार ब्लेड वाली कुट्टे की मशीन
एक सेटिंग यहाँ पे है और सेम सेटिंग उस तरफ है।
मिल जाएगी।
तो किसान भाइयों सबसे पहला काम आपको ये बोल्ट ढीला करके अगर आपको जाल नीचे गिरानी है तो ऊपर वाला बोल्ट ढीला करना है और इसको नीचे से टाइट करना है।
एक मशीन आई है करीबन एक लाख सत्तर हज़ार की।
अगर आपको जाल ऊपर चढ़ानी है तो नीचे वाला बोल्ट ढीला करना है और ऊपर वाले को आपको कसना है।
एक लाख
तो ये सेटिंग आपको करनी है।
हाँ वो आएगी एक लाख सत्तर हज़ार।
तो आशा करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा और यह वीडियो जितना हो सके किसान भाइयों को शेयर करें ताकि उनको मालूम चल सके कि कंपनी ने N V T plus plus का जो मॉडल निकाला है वो कितना एंटिक है और कितने बेस्ट फीचर के साथ कंपनी ने इस मॉडल को लॉन्च किया है।
बहुत ज़्यादा।
तो मशीन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरे फर्म का नाम Ram agro industries Kekri Ajmer के नाम से है, अजमेर ज़िले के अंदर है।